और इस समय एक बड़ी खबर आ रही है फलस्तीन के gaza से, जहां पर कि इजरायली सेना ने एक बहुत बड़ा हमला किया है और कहा जा रहा है कि इस हमले में हमास चीफ मारा गया है। हमास का चीफ yahya sinwar के मारे जाने की खबर है इस हमले में, और इसके साथ साथ कई और आतंकियों के भी मारे जाने की खबर है। तो एक बहुत बड़ी खबर है एक तरीके से युद्ध के इस मोर्चे से। हमारे पास कुछ हमारे सहयोगी जुड़े हुए हैं, जरा एक बार उनका उनका सीधे रुख करते हैं। प्रदीप दत्ता हमारे साथ हैं जो कि इजराइल में है इस समय, और सीधा सीधे सीधे उनके पास चलते हैं। आ, क्या खबर है इस समय प्रदीप?
देखिए, आपने बिल्कुल सही कहा कि जो खबर आ रही है कि yahya sinwar के मारे जाने की खबर आ रही है, ये बहुत ही बड़ी कामयाबी इसराइल के लिए मानी जाएगी, क्योंकि पिछले एक साल से लगातार इसराइल की कोशिश थी कि yahya sinwar को किसी तरीके से मार गिराना होगा, क्योंकि लगातार हमने देखा कि अक्टूबर सात के बाद से जितने भी हमले gaza पे किए गए इसराइल द्वारा, उनकी पूरी कोशिश थी दो लोगों को मारने की, एक तो yahya sinwar और दूसरा था मोहम्मद दाइफ, क्योंकि yahya sinwar ही वो शख्स था जिसने अक्टूबर सात का अटैक प्लान किया था, क्योंकि वही शख्स था जो कमांड सेंटर से पूरी तरह से बता रहा था कि किस तरीके से हमास के जो आतंकवादी हैं किस तरीके से इसराइल में दाखिल हो। उसी ने प्लान किया था कि किस तरीके से ढाई सौ के करीब लोगों को बंदी बनाना है, होस्टेज बनाना है, ताकि पूरी तरह से इसराइल पे प्रेशर डाला जा सके। लेकिन इसराइल की जो फौज थी लगातार कोशिश कर रही थी, हमने देखा कि पूरे टनल के टनल ध्वस्त कर दिए गए, लगातार अटैक करते गए और पूरी कोशिश है उनको कि जितने भी टनल हैं, जितने भी कमांड सेंटर है जहां से yahya sinwar ऑपरेट कर सकता है, उसको पूरी तरह से ध्वस्त किया जाए।
बिल्कुल।
और फाइनली आज जो खबर आ रही है उस इलाके से कि yahya sinwar और उसके साथ कई और कमांडर है वो मारे जा चुके हैं, क्योंकि yahya sinwar जो पिछले दस सालों से लगातार कमान संभाले हुआ था, ये काफी इंपॉर्टेंट शख्स माना जाता था जब तक हम बात करें हम हमास की।
बिल्कुल। बिल्कुल, तो ये बहुत बिल्कुल प्रदीप, ये बहुत बड़ी बहुत बड़ी खबर है। उस उस लिहाज से देखा जाए देखा जाए तो हमास का पूरा टॉप लीडरशिप इसके साथ एक तरीके से खत्म हो गया है। और हम सीधे चलते हैं दिनेश के पास। दिनेश, yahya sinwar की ही इसमें मौत हुई इस हमले में, इसको लेकर कोई संशय तो नहीं है? और अगर संशय नहीं है तो क्या-क्या सबूत अब तक हैं आ, सामने आए हैं जिससे कि ये स्पष्ट हो रहा है कि इस हमले में yahya sinwar की मौत हुई?
yahya sinwar का चेहरा उसके जीते जी, अगर वो जीवित है अभी तो जाहिर है पता नहीं, लेकिन कम से कम idf जो दावा कर रही है वो ये कह रही है कि हमने जो आतंकवादी मारे हैं उनमें से एक yahya sinwar भी था, और इस बेसिस पे वो दावा किया जा रहा है कि चेहरे का मिलान किया जा रहा है, और खास तौर से डेंटल पैटर्न जो होता है, दांतों का विन्यास, दांतों के विन्यास के बारे में भी ये कहा जाता है कि जैसे आपके फिंगरप्रिंट्स जो होते हैं वो यूनिक होते हैं, उसी तरीके से दांतों का जो विन्यास होता है वो भी हर व्यक्ति का अलग अलग होता है।
हम्म हम्म हम्म
और ये जाहिर है ये क्योंकि विभत्स तस्वीरें हैं तो इनको हम बगैर ब्लर किए आपको नहीं दिखाए दिखा सकते, लेकिन जो तस्वीर है उसमें जो चेहरा है उसमें दांत एग्जैक्टली वैसे दिखाई दे रहे हैं जैसे जीते जी खींचे गए फोटोग्राफ में yahya sinwar के दिखाई दे रहे थे। और ये ये देखिए, ये वो कंपैरिजन है, इसको थोड़ा क्लोज इन करेंगे अगर इस जगह पर तो ये आप देखेंगे कि ये दांत जो हैं yahya sinwar के दांतों का जो पैटर्न है, जहां पर गैपिंग है, जिस तरीके से ये जो इंसाइजर्स उसके सामने वाले दांत दिखाई दे रहे हैं, जिस तरीके के उसके दांत, उसके बीच का गैप, और ये ये खास तौर से ये वाला गैप नीचे आप जो देख रहे हैं, जो लोअर इंसीजर्स हैं, वहां पर जो दिखाई दे रहा है वो ये ये स्पष्ट करता है कि ये yahya sinwar ही है। हालांकि खुद अभी idf ने, israel defense forces ने जब ये बात अपने एक ट्वीट में डाली है तो उन्होंने ये कहा है, अभी तक तो जो ये कह रहे हैं वो ये कहते हैं कि looking at his teeth it does not, it does look like he is yahya sinwar, लेकिन idf ने जो ट्वीट किया उसमें लिखा है during idf operations in Gaza three terrorists are eliminated, the idf ISA are checking the possibility that one of the terrorists was Yahya Sinwar. मतलब वो अभी कंफर्म नहीं कर रहे हैं, लेकिन वो कह रहे हैं कि इन तीन में से एक yahya sinwar हो सकता है, इस बात की तस्दीक हम कर रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, तो ये एक बहुत बहुत बड़ा डेवलपमेंट है वॉर फ्रंट पे, और इसमें कोई दो मत नहीं है कि अगर ये इस बात की पुष्टि हो जाती है कि इस हमले में मारा गया जो शख्स है वो yahya sinwar ही है, तो आप ये समझिए कि इजराइल ने जो इस बात की कसम खाई थी 7 अक्टूबर के हमले के बाद कि वो Hamas और हिजबुल्लाह यानी कि अपने सारे दुश्मन आतंकियों के पूरे टॉप लीडरशिप को खत्म करके, ध्वस्त करके ही मानेगा, तो एक तरीके से आज उसकी पूर्णाहुति हो गई है। चलिए, तो इस खबर पे हम आपको अपडेट देते रहेंगे।